नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का साहित्य जोड़ आज की इस वीडियो में हम लोग पानी की कहानी जो कि रामचंद्र तिवारी जी द्वारा रचित है ये पाठ सारांश एवं रश्न उत्तर को पढ़ेंगे चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और प्रथम हम इस पाठ के सारांश को समझने का प्रयास करते हैं यह जो पाठ है वो आचारे रामचंद्रिवारी ने दिखी है और इसमें मुख्य रूप से जल की उत्पत्ति उसके विकास एवं उसने अपने जीवन के भीतर जो भी संघर्ष किया है उसको आत्मक थात्मक स पहली में प्रस्तुत किया है बहुत ही सुंदर ढंग से शित्रत किया है सबसे पहले एक ओस की जो बूंध है वो बेर की जाडियों से उतर कर लिखक के हाथों में आ जाती है और लिखक से बात करने लगती है अपने बारे में बताने लगती है यह बताती है कि बेर के पेड क पास वाली भूमी वह बहुत दिनों से घूम रही थी इसी दवरान पेड के जड़ों में मौजूद रोय द्वारा तक खीच कर तनों तक पहुचा दिया गया और फिर सूरी के नजदीक से एक अगनी पिंट गुजरने के कारण जो सूरी था उसके तूटने से प्रिथवी और सूरी के धरातल पर विद्यमान मौजूद जो हाइड्रोजन और आक्सीजन थे उसका कुछ हिस्सा जो है प्रिथवी पर जाकर हंडा हुआ और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रसाइनिक प्रतिकिरिया से ही जल की उत्पत्ति हुई है आपने विज्ञान भी पढ़ा होगा यानि की बदल जाती है कुछ समय के बाद जब पुनाह जल के रूप में होती है तो गर्म हवाओं के संपर्क में आकर यह जो बर्फ होती है वह थरल रूप में बदल जाती है बदलकर समुन्दर में मिल जाती है समुन्दर में जाकर उस बून्द ने विचितर विचितर प्रकार के जीव जन्तु आदी को देखा समुन्दर में पाए जाने वाले विविद वनस्पतियों को भी देखा है और अता समुन्दरतल में ही मौझूद चटानों से होते हुए वा धरती के तल पर पुना पहुचती है और जुआला मुखी विसपोर्ट के कारण क्या होता है वह भाब के रूप में बदल जाती है और जाती है चट्टानों से होकर वह पुना एक छोटी सी नदी में मिल जाती है धर्ती के साथ बहते हुए एक नगर में चली जाती है जहां एक मिनार को देखने जैसे ही आगे बढ़ती है एक बड़े नल में खीचली जाती है लेकिन कई दीनों तक नल में खटकने के बाद वह एक ऐसी जगह पहुच जाती है जहां नल टूटा हुआ रहता है और उस टूटे हुए हिस्से से निकल कर भागती है और पुना प्रिथवी के अंदर समा जाती है और वापस प्रिथवी के अंदर घूमते घूमते बेर के पे हर्ण और पुना वो जो पाणि है वह और और बनकर योस की बूर्ण के रूप में खटक्य हटएली से लुपत हो जाती है तो इस टरीके से इस पात के भीदर पानी की उत्पत्ति कैसे होई है जल पत्ति कैसे हुई है उसके बारे में पूरी बात बताई गई है एक आत्मक थात्मक सैली में आत्मक था के रूप में यानी जो पानी की बूंद है वह अपनी कहानी पयम सुना रही है आईए अब इस पाठ के प्रश्न उत्तर को देखते हैं सरो परथम बहुँ भी कलपी पत्र सैली में भी नहीं है और वर्णात्मक सैली में भी नहीं है यह जो है आत्मक थात्मक सैली में है पानी इसमें अपनी कहानी स्वयम सुना रही है अपने बारे में स्वयम बता रही है इसलिए इसकी जो शैली है वह आत्मक थात्मक है दूसरा प्रश्न देखिए ओस कहा से आई थी इसके चार विकल्फ है पहला गास से, घ趣 नमबर पीपल के पेढ़ से, घर नमबर आम के पेढ़ से और घ़र नमबर बैर के पेढ़ से, क्या सही उत्तर है पैर के पेढ़ से इसके बात का प्रश्ण किसरा नंबर किसके लिए ओस के असंख बंधुओं ने अपने प्राण नाश कर दिये निनष्ट कर दिये इसमें चारवी कल्प देखिए पहला मनुष्य दूसरा पक्षी तीसरा जीव और चौथा पेड़ घर नंबर पेड़ तो देखिए इसमें बत पेड़ की यड़ों ने उसे सोख लिया था इसका जो सही उत्तर है वो है घर नंबर पेड़ सत्थे प्रश्ण को देखिए ओस के पुर्खे कौन-कौन से गयस है यानि कौन-कौन से गयसों से ओस बनी है ओस यानि आप जल तो आपको मैंने बताया कि जल जो है वो है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन यानि हद्रजन और ओस जन से बनी है तो इसका सही उत्तर हर नंबर है हाइड्रोजन और ऑक्सीज पाचवा नमबर प्रशन देखिए प्रिथ्वी प्रारंभ में कैसा गोला थी चार विकल्प पहला दोहे का दूसरा सामबे का तीसरा मिट्टी का और चौथा आग का तो आपको पता ही है प्रारंभ में प्रिथ्वी जो है वो आग का गोला थी क्योंकि सूर्य से ही तूटकर निकली हुई थी आए अब हम इसके अगुतरिय प्रश्न को देखते हैं पहला प्रश्न क्रोध और घ्रिणा से कौन का पुठी तो देखिए ओस की बूंद जो है वो ओस की जो बूंद है वो क्रोध और घ्रिणा से का पुठी दूसरा प्रश्न किसके सरीर से समक निकलती थ इसके सरीर चमक निकलती थी उत्तर देखेए समुंद्र के एक विसेश प्रकार की मचली पाई जाती थी उसी मचली के सरीर से चमक निकलती थी तीसरा प्रश्ने, बूंद का सरीर कब ऑक्सीजन और हाइट्रोजन में विभाजित हो गया उत्तर देखिए, एक उचे तापमान वाले इस्थान पर जाने के बाद बूंद का जो सरीर है वो ऑक्सीजन और हाइट्रोजन में विभाजित हो गया प्रश्ण बूंद को कब बाहर फेक दिया गया इसे दिखिए बूंद जब ज्वाला मुखी के नीचले हिस्से में पहुची तो लावा के साथ उसे क्या हुआ बाहर यानि वास्पी के रूप में बदल गई तो उसे बाहर फेक दिया गया पाच्वा प्रश्ण किस कारण वह बूंद बनकर नीचे खुदी उत्तर बहुत से भाप चल करणों के आपस में मिलने के कारण उनका जो भार है वजन बढ़ गया और उससे क्या हुआ वह बूंद बनकर नीचे खुद पड़ी आपको पता ही है यह जब बहुत से भाप बन जाते हैं और उनमें एक भार आ जाता है तो फिर वह बूंद के रूप में परणित हो जाते हैं तो उसी चीज को यहां पर बतल और जाता है तो और बाद च्छटा नंबर प्रशचन रहा है पहाड़ों के पथरों का रेत रूप कैसे बना है तो देखिये यह गंब Constitution पा नी के बूंदों के पहाडों पर प्रहार करने से क्या हुआ है पहाडों की जो चथाने तूट गई चट्टानों के टूट फूटने से वह रेत यानि मिट्टी के रूप में बदल गई है के बाद बहुत मुलक प्रश्ण देखे बच्चों अक्सार बच्चों का कॉमेंट आता है कि मैं प्रश्ण के उत्ठर बहुत बड़े हैं से छोटे कर दीजे कई बार जो प्रश्ण के उत्तर होते हैं से छोटे करने से क्या होता है उसका जो सही उत्तर है वह नहीं बन पाता है कही न कहीं ऐसा लगता है कि To The Point answer नहीं दे पा रहे हैं इसलिए कुछ प्रश्णों के उत्तर थोड़े बड़े कोते ही हैं, आपको यह बत समझनी होगी और उसी के अनुरूप सयारी करनी होगी तो देखिए, पानी का जन्म क्या से हुआ था? उत्तर देखिए, बहुत पहले किसी ब्याद, ब्याद यानि बहुत बड़ा प्रकास पिंड के सूरी के करीब से गुजरने की कारण सूरी का हिस्सा तूटकर अलग हो जाता है और जिसमें से एक हिस्सा हमारी प्रित्वी भी रहती है, इस प्रित्वी के साथ ही हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की कुछ भाग सूरी से दूर चले जाते हैं अर्डोवर्शा तक थंडा होने के बाद ऑक्सीजन और हाइड्रोजन आपस में रसायनिक प्रतिकिरिया करते हैं, जिसके फल सूरूप ही जल का जन्म होता है यहां पर भी वही बात बिताई गई है कि hydrogen और oxygen की रसाइनिक प्रतिकिरिया होने से जल का जन्म हुआ है दूसरा प्रश्न प्रारंभ में पानी का सरीर का रूप कैसा था पानी के सरीर का रूप कैसा था और फिर बाद में कैसा होता गया क्रमस कैसा हो गया उत्तर देखिए आरामभ में पानी जो थी वह प्रित्वी के और चारो और वह वास्प के रूप में भाप के रूप में भटक रही थी और इसके बाद वह बर्फ के रूप में बदल गई और फिर ज्वाला मुखी के विसपोट के साथ ही उपर की और जल करणों के रूप में बादल का निर्माड करने लगी जल करनों की अधिक्ता के कारण जब जल करन बहुत ज्यादा हो गया तो बर्सात के बूंदों के रूप में धर्ती पर पुना पहुच गई धर्ती पर बूंदों के रूप में गिरने लगी तीसरा प्रशने देखिए बूंद ने समुंदर के वीतर क्या-क्या देखा उत्तर है कि बूंद ने समुंदर के वीतर विचित्र विचित्र प्रकार के जीवजन्तु को देखा जैसे एकदम धीरे-धीरे रेंगने वाला घुंगा, जालीदार मचलियां, कई-कई मन भारी कचुएं, हाथी वाली मचलियां, हाथों वाली मचलियां, तो इसके अलावा, ओक्टोपस भी देखा था, तो अथा नंबर प्रश्ण देखते हैं, आईए, जाला मुखी किसे कहते हैं, देखिए, जाला मुखी प्रित्वी की उपरी सतह पर उपस्थित एक ऐसी दरार या मुख है, जिसके भीतर से निकलने वाला लावा, गैस, धूलकर्ण, वास्प, राख, आदी, संकु के आकार में जमा होते रहने से, जाला मुखी परवत का निर् होता है, पाँचवा नमबर प्राशन देखिये, पहाड से गिर सरिता, यानि नदी मन, वह, क्या करती है, और कहा पहुँचती है, जल के बारे में बताएगा है, पानी के बारे में बताएगिया है, तो देखिये, पहाड के सिखर से कूध कर, चटानों पर गिरने से, उसके प्रहार से चप्तान फृह है टोकर टूट जाते हैं और तो पर की दिजका नडी के रूत में बहते हुए नदी साथ ही नगर में पहुछते हैं वहां पहुचते ही लमें भी पहुछई है और उसी में और नल झीच लिये जाते हैं müsste06ग नूंझ लगुतरिया और बोध मुलक दोनों खतम होता है अब हम लोग इस पार्ट से सम्मंदित जो भाषा बोध के प्रशने हैं वो करना चालू करेंगे तो इसमें सबसे पहले बताया गया है कि तत्षम शब्द किसे कहते हैं यह पार्ट के भीतर भी है संस्क्रित के वे शब्द जिनका प्रयोग हिंदी में वैसे ही किया जाता है यानि जैसे वो संस्क्रित में थे उसे ही हम तत्षम कहते हैं जैसे दुग्द, दधी, अगनी, वर्षा यह शब्द संस्क्रित में भी वैसे ही हैं और हिंदी में भी इनका प्रयोग जियों का त्यो किया जाता है इसे ही तद्भव शब्द कहते हैं जैसे कि आपने यहां पर एक शब्द पढ़ा था दुगद का बदला हुआ पूध तध्षम में दही है तो वही शब्द तध्भव में क्या बन गया है दही तध्षम में अगनी शब्द है तो तध्भव में वही रूप बदल कर बन गया है आग वर्शा कब तध्भव रूप क्या है बारिश इस तरीके से आप समझ सकते हैं संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में जियों के त्यों उसी रूप में प्रयोग किये जाते हैं उसे ही हम तत्षम कहते हैं तो वे शब्द जो इनका रूप बदल जाता है ठंस्कृइट से जब वो हिंदी में आते हैं, लूप बदल जाता है, उन्हें हम तद्वोशब्द कहते हैं, ठिक्ए हमें करना क्या है, कि यह जो निमने लिखे शब्द दिये गए हैं इन शब्दों में से कौन से तत्षम शब्द हैं और कौन से तध्वो शब्द हैं हमें उन्हें लिखना है तो आईए सबसे पहले हम क्या करते हैं आपर हेडिंग दे डालते हैं सबसे पहले तत्षम शब्द में सबसे पहले आईए हम लोग देखते हैं तत्षम और उसके बाद यहाँ हेडिंग दे डालते हैं सबसे पहले हैं मोती मोती कौन सा शब्द है मोती आपका आएगा तत्षम में इसके बाद हाथ सद्भव कार्य सच्छम स्रिश्य सच्छम जेद सद्भव खर्ण सच्छम पत्थर सद्भव के बाद मुह मुह आपका सद्भव कार्य कार्य आपका आजाएगा कार्य तो दे दिया है दुबारा क्यूं कार्य आपका हो चुका है धुआ शब्द जो है वह आपका आएगा सद्भव में मुह सद्भव में पुर्खे सद्भव में भूमी सच्छम सच्छ सद्भव पुर्भ प्रत्यक्ष और मनुष्य सद्भव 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 कि कि जो सब्द किसी संग्या या सरवनाम की विषेषण के जैसे भारतिय सुंदर अब को इसकी ईसकी विषेष्टा है कि वो मोटा है इसे हम विशेशन कहेंगे अगर मैं कहते हूं लाल पतंग पतंग क्या है संग्या है और उसकी विशेश्था क्या है कि वो लाल रंग का है तो संग्या या सरवनाम की जो विशेश्था बतलाते हैं उसे हम क्या कहते हैं विशेशन कहते हैं अब हमें क्या करना है कि हमें यहां कुछ शब्द दिये हैं इन शब्दों के हमें विशेशन रूप बताने हैं आए देखते हैं जंगल का विशेशन रूप क्या हो सकता है है कि तो इसी तरीके से नगर का नागरिक, दर्शन, दर्शन का दर्शनिक, ते बाच सद्धा का शद्धालू, एक सब्सक्राइब साहस का साहसिक के अलावा कुछ शब्द हैं जैसे अनुभाव और सक्ति अनुभाव का अनुभाव और सक्ति का क्तिशाली थि श्जाली इमने लखी शब्द यूगम में कुछ दीए गये हैं जैसे इधर उधर इनकोवाक्य में प्रेयोग करना है आप लिख सकते हैं, आप स्वयम भी लिख सकते हैं ऐसा वाकी बनाना है जिसमें यह सारे सब्ध हो तो इधर-उधर मोहन इधर-उधर घूम रहा था या फिर आप लिख सकते हैं, बाग में फूल, बाग में फूल, इधर, उधर, लिखरे, दूसरा जो है, यह वो उथल पुथल है, क्या शब्द है, उथल पुथल है, उथल पुथल का क्या बना सकते हैं, आज कल, आज कल देश में फूल, उथल, उथल मची है, यहाँ पर है, बाधा नहीं होगा, यह सब लिखने में थोड़ी से गलती हो गई है, बंधु, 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 यह शब्द है, इसका क्या होगा, कल मैं अपने बंधु, के साथ पिकनिक पर जा रहा हूँ, इसके बाध का शब्द है, जैसे तैसे, जैसे तैसे, आप इसका लिख सकते हैं, मोहन ने जैसे तैसे परिक्षा ती शहल पहल, स्कूल में बहुत चहल पहल मची है, आसपास, मेरे, पास, पास, अच्छे, लोग, रहते हैं, मैली, कुचैली, हमें, मैली, कपड़े, नहीं पहन ने चाहिए, लाल पीला, उसका चहरा उससे से लाल पीला को गया, उचलने, कूदने, यह समय, उचलने, उदने का नहीं, पढ़ने का है, ठीक, हमने लिके, शब्दों के अग्रेजी के समान अर्थवाले शब्दे लिखिए ठीक है, जो अग्रेजी के समान अर्थवाले शब्दे हैं, ठीक है, वो हमने लिखना है, तो आपको पता यह रसाइनिक प्रक्रिया को अंग्रेजी मी क्या कहते हैं केमिकल रियक्षिन ठीक है एक एक यह एक यह और केमिकल ते बाद दुर्गटना को क्या बोलते हैं आपको पता ही है एक्सिडेंट हम लोग रोज मर्रा के जीवन में एक्सिडेंट शब्द का इस्तेमाल करते हैं इसके बाद तापक्रम क्रम्प्रेचर क्रम्प्रेचर हन्यवाद थैंक्स के अलावा अद्रजन हाइड्रोजन उसके बाद आपका एक और शब्द है ओस्जन तो कि यहाँ पर टाइपिंग छूट गया है ओस्जन और शब्द जन अक्सिजन तो यहाँ पर यह शब्द खतम हो रहे हैं और यह वीडियो भी खतम हो रही है आसा है कि यह वीडियो आप लोगों के लिए काफी उप्योगी होगी एवं इससे आपको लाभ आवस्प पहुचेगा वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और कॉमेंट करना न पहुले आपके कॉमेंटों से यह मैं पता चलता है कि मैं कौन सा वीडियो डालना है जो बच्चों के लिए बहुत ज्यादा उप्योगी रहेगा इसी के साथ हन्यवाद जो यूखचेगा चैनल को से यह रहेगा झालना है भीडियो के लिए टो न ंते हैं झालने दोगेगा झालना है जो यह एता है जो जो रहें गया झालना है झालना है